दशरथ मांझी अलग ही मिट्टी का बना होगा, वरना एक आदमी पहाड़ से पंगा लेकर अकेला ही विजय हासिल कर ले, ये आम आदमी के बस की बात नहीं है।
जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। छोड़ेंगे।
दशरथ मांझी का जीवन ऐसा है कि उस पर फिल्म बनाई जाए और केतन मेहता ने मांझी- द माउंटेन मैन के जरिए यह काम कर दिखाया है।
शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद।
दशरथ मांझी बिहार के गहलोर गांव में रहने वाला एक आम आदमी था। गहलोर गांव की तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट पहाड़ था। लोगों को घूमकर वजीर जंग जाना पड़ता था, जहां अस्पताल, स्कूल, रेलवे स्टेशन सहित सारी सुविधाएं थी। एक दिन दशरथ मांझी की पत्नी फागुनिया पहाड़ से गिरकर मर जाती है। गुस्साया दशरथ विशाल पहाड़ के सामने खड़ा होकर बोलता है, बहुत बड़ा है, अकड़ है, ये भरम है, भरम। और वह हथौड़ा लेकर अकेला ही सुबह से लेकर रात तक पहाड़ में से रास्ता बनाने में जुट जाता है। बाईस साल लग जाते हैं उसे यह काम करते हुए। अंत में यह आदमी पहाड़ को बोना साबित कर उस पर विजय हासिल कर लेता है। एक पत्रकार उससे पूछता है कि इतनी ताकत कहाँ से लाते हो? वह जवाब देता है, पहले जोरू से प्यार था, अब इस पहाड़ से है। प्यार में कितनी ताकत होती है इसकी मिसाल है दशरथ। लोग ताजमहल बनवाते हैं, लेकिन अपनी पत्नी के याद में दशरथ ने उस पहाड़ को ही उखाड़ फेंका जिसने उसकी पत्नी को उससे छीन लिया था।
इतना चाहते हैं, इतना चाहते हैं, इतना चाहते हैं, कितना चाहते हैं, क्या बताएं। सीना चीर के दिखाएं बजरंग बली जैसा।
फिल्म में तीन ट्रैक समानांतर चलते हैं। एक तो दशरथ की पहाड़ तोड़ने की प्रेरणास्पद कहानी जो बताती है कि भगवान भरोसे मत बैठो, क्या पता भगवान हमारे भरोसे बैठा हो।
भगवान के भरोसे मत बैठे, का पता भगवान हमरे भरोसे बैठा हो।
दूसरा ट्रैक दशरथ और उसकी पत्नी की प्रेम कहानी का है और इस तरह का प्रेम अब बहुत कम देखने को मिलता है।
तोर खातिर गिफ्ट लाए हैं। एक बादशाह ने अपनी रानी की याद में बनाया था।
तीसरा ट्रैक उस दौर में राजनीतिक तौर पर चल रही उथल पुथल को दर्शाता है। ये राजनीतिक हलचल बताती है कि तब भी आम आदमी की नहीं सुनी जाती थी और हालात अब भी सुधरे नहीं हैं। भ्रष्टाचार और गरीबी सिर्फ नारों तक ही सीमित हैं। दशरथ की कहानी में इतनी पकड़ है कि आप पूरी फिल्म आसानी से देख लेते हैं और दशरथ की हिम्मत, मेहनत और जुनून की दाद देते हैं। अखरता है कहानी को कहने का तरीका। निर्देशक केतन मेहता ने कहानी को आगे पीछे ले जाकर प्रस्तुतिकरण को रोचक बनाना चाहा, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। साथ ही दशरथ की प्रेम कहानी के कुछ दृश्य गैर जरूरी लगते हैं। पहाड़ भी छोटा बड़ा होता रहता है। केतन मेहता प्रतिभाशाली निर्देशक हैं, लेकिन मांझी- द माउंटेन मैन में उनका काम उनके बनाए गए ऊंचे स्तर से थोड़ा नीचे रहा है। बावजूद इसके उन्होंने बेहतरीन फिल्म बनाई है। नवाजुद्दीन सिद्दीकी अब हर रोल को यादगार बनाने लगे हैं, चाहे वो बदलापुर का विलेन हो या बजरंगी भाईजान का पत्रकार। मांझी के किरदार में तो वे घुस ही गए हैं। मांझी के रूप में उनका अभिनय लंबे समय तक याद किया जाएगा।
बहुत ही लंबा दंगल चलेगा रे तोर हमार। तैयार है?
<laughs> तैयार है।
राधिका आप्टे का नाम अब ऐसी अभिनेत्रियों में लिया जाने लगा है जो हर तरह के रोल आसानी से निभा लेती हैं। मांझी की पत्नी के किरदार में उन्होंने सशक्त अभिनय किया है। खुश होने पर मांझी बोलता था, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। फिल्म देखने के बाद आप भी यही बोलना चाहेंगे। इस फिल्म को मैं पांच में से साढ़े तीन स्टार देता हूं।